तो Hello friend, welcome back exam study classes. देखिए, आज की वीडियो में आज हम बात करने वाले हैं उत्तर प्रदेश के करंट अफेयर के बारे में। जनवरी 2021 से जितने भी महत्वपूर्ण करंट अफेयर उत्तर प्रदेश का है, उससे रिलेटेड जितने भी प्रश्न बन सकते हैं उन प्रश्नों को इस वीडियो में हमने शामिल किया है। और <clears throat> और ये सभी प्रश्न आप उत्तर प्रदेश परीक्षाएं, उत्तर प्रदेश की जितनी भी <clears throat> परीक्षाएं हैं, जो भी परीक्षाएं होने वाली हैं, तो उन सभी परीक्षाओं के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होगा। जैसे कि अभी 24 अक्टूबर को UPPCS का एग्ज़ाम होने वाला है, लेखपाल का भी एग्ज़ाम होगा और उसके साथ साथ में UP एसआई और UP पुलिस, जितने भी परीक्षाएं आयोजित होने वाली हैं उन सभी परीक्षाओं के लिए उत्तर प्रदेश का करंट अफेयर बहुत ही महत्वपूर्ण वेटेज रखता है इतना, और यहाँ से प्रश्न अक्सर पूछे ही पूछे जाते हैं। तो ये हमारा पार्ट वन है और इसमें हम कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे और उसके बाद में कुछ नेक्स्ट पार्ट जो होगा उसमें भी हम कुछ अच्छे प्रश्नों को इसमें शामिल करेंगे। तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को एक बार ज़रूर सब्सक्राइब कर दें और साथ ही साथ शेयर ज़रूर करें। तो उत्तर प्रदेश के करंट अफेयर की बात करने वाले हैं हम आज की इस वीडियो में। तो चलिए फिर शुरू करते हैं अपना ये सेशन। और पहला प्रश्न देखिए, पहला प्रश्न है, हाल ही में वाराणसी के किस स्थल को यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया है? Option A Sarnath, B Durga मंदिर, सी गंगा घाट या इनमें से कोई नहीं। तो बात करें वाराणसी, ठीक है, तो वाराणसी का जो एक स्थल है और इस स्थल को यूनेस्को ने वर्ल्ड हेरिटेज साइट में इसको शामिल किया है। तो ये वाराणसी का गंगा घाट है, ठीक है, वाराणसी का गंगा घाट जो है इसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट में इसको शामिल किया गया है। तो इम्पोर्टेंट प्रश्न बनेगा, एक महत्वपूर्ण प्रश्न है ये, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर टू, किस राज्य में माई गॉव, गॉव से मतलब है गवर्नमेंट है, माई गॉव यानी कि मेरी सरकार, पोर्टल लॉन्च किया गया है? तो हाल ही में ये पोर्टल लॉन्च किया गया है, तो किस किस सरकार के द्वारा? मध्य प्रदेश, बिहार, उत्तर प्रदेश और राजस्थान। और ऑफिशियली इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं उत्तर प्रदेश के करंट अफेयर के बारे में। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब होगा वो उत्तर प्रदेश होगा, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट आंसर बनेगा। तो उत्तर प्रदेश सरकार ने माई जी ओ वी मेरी सरकार पोर्टल को लॉन्च किया है। क्वेश्चन नंबर थ्री, किस योजना के तहत UP में दिव्यांगजनों के लिए राशन कार्ड बनाए जा रहे हैं?
ऑप्शन ए आत्मनिर्भर भारत योजना, B Uttar Pradesh UP pension योजना, विकलांग पेंशन योजना या सबको राशन सबको सम्मान योजना के तहत। तो याद रखेंगे उत्तर प्रदेश में जो दिव्यांगजन है, ठीक है, जो दिव्यांगजन है उनके लिए राशन कार्ड की जो सुविधा दी गई है वो आत्मनिर्भर भारत यो योजना है, इसके तहत इसकी कार्ड जो राशन कार्ड है वो इसके अंतर्गत बनाए जा रहे हैं। आत्मनिर्भर भारत योजना के अंतर्गत उत्तर प्रदेश में दिव्यांगजनों के लिए राशन कार्ड बनाए जा रहे हैं। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट आंसर बनेगा, तो याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर, इलाहाबाद विश्वविद्यालय के नए कुलपति कौन नियुक्त हुए हैं? तो हाल ही में इलाहाबाद विश्वविद्यालय के नए कुलपति नियुक्त किए गए हैं, तो किनको इलाहाबाद विश्वविद्यालय का कुलपति नियुक्त किया गया है? तो आशीष चौहान, पंकज राय, मयंक अग्रवाल या फिर सुरेश खन्ना। ठीक है, तो सुरेश खन्ना याद रखेंगे ये वित्त मंत्री हैं। ठीक है, उत्तर प्रदेश के वित्त मंत्री हैं, ये फाइनेंस मिनिस्टर हैं, तो इन्हें याद रखेंगे ये वित्त मंत्री हैं। और जो इलाहाबाद विश्वविद्यालय है इसके जो कुलपति नियुक्त किए गए हैं वो आशीष चौहान को किया गया है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर फाइव देखें, प्रधानमंत्री मोदी ने महाराजा सुहेल देव के स्मारक का शिलान्यास कहाँ किया? गोरखपुर, लखनऊ, बहराइच या फिर गाजीपुर में। तो प्रश्न नंबर फाइव का जो सही आंसर होगा वो होगा बहराइच। तो बहराइच में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने महाराजा सुहेल देव के स्मारक का शिलान्यास किया है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट आंसर बनेगा। तो ऑप्शन नंबर सी याद रखेंगे बहराइच। सभी प्रश्न हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक बार जरूर देख के जाएं और यहाँ से प्रश्न आपको परीक्षा में ज़रूर मिलेगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स है, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा कोरोना से अनाथ हुए बच्चों के लिए कौन सी योजना का शुभारंभ किया है? बाल विकास योजना, बाल सेवा योजना, बाल ज्ञान योजना, फिर बाल सेवक योजना। तो उत्तर प्रदेश में अनाथ जो कोरोना से के कारण जो अनाथ हुए बच्चे हैं उनके लिए एक योजना चलाई गई है और इस योजना का जो नाम है वो है बाल सेवा योजना। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा। बाल सेवा योजना को याद रखेंगे, बाल सेवा योजना। क्वेश्चन नंबर सेवन है, हाल ही में गोरखपुर की किस ग्राम पंचायत में आज़ादी के बाद पहली बार वोट डाले गए? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा ये, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा। और जो गोरखपुर है, गोरखपुर जो जनपद है, जैसा कि ये जानते ही हैं, मार्च और अप्रैल में ग्राम पंचायत के चुनाव हुए थे और इसमें गोरखपुर की एक ग्राम पंचायत है जिसमें आज़ादी के बाद पहली बार वहाँ पर वोट डाले गए। तो ये जो ग्राम पंचायत है इसका नाम है डोडोना, ठीक है, डोडोना, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा, डोडोना। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, जरूर लाइक शेयर जरूर करें और साथ ही साथ सब्सक्राइब जरूर करें चैनल को। इससे हमें एक मोटिवेट मिलता है जिससे कि हम और आगे नई वीडियो नई वीडियो क्रम में लाते रहें। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का सही आंसर ऑप्शन नंबर ए होगा, डोडोना, जहाँ पर आज़ादी के बाद, स्वतंत्रता के बाद पहली बार वहाँ पर मतदान किया गया ग्राम पंचायत के लिए। अटल भोजनालय की शुरुआत उत्तर प्रदेश के किस शहर में की गई? तो अटल भोजनालय जहाँ पर निःशुल्क, ठीक है, निःशुल्क भोजन मिलेगा, निःशुल्क भोजन मिलेगा। तो इस योजना का जो शुभारंभ है वो किस शहर से किया गया, शुरुआत कहाँ से की गई उत्तर प्रदेश में? तो उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ से, ठीक है, उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ से इस योजना भोजनालय यानी कि अटल भोजनालय की शुरुआत की गई। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही आंसर होगा, याद रखेंगे ऑप्शन नंबर बी लखनऊ। अयोध्या में निजी क्षेत्र में श्री राम यूनिवर्सिटी की स्थापना करने की घोषणा किसने की? योगी आदित्यनाथ, दिनेश शर्मा, केशव प्रसाद मौर्य, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। तो श्री राम यूनिवर्सिटी, ठीक है, तो अयोध्या में श्री राम यूनिवर्सिटी की स्थापना की जाएगी और ये की जाएगी निजी क्षेत्र से में, ठीक है, निजी क्षेत्र में की जाएगी क्योंकि सरकारी क्षेत्र में नहीं की जाएगी, क्योंकि सरकारी क्षेत्र में क्या, क्योंकि जो भारत है, ठीक है, धर्मनिरपेक्ष की संज्ञा दी गई है और किसी भी धर्म को वो बढ़ावा नहीं दे सकते, किसी भी धर्म को, किसी भी धर्म के लिए वो अपने कोई इस तरह की योजना नहीं लेकर आ सकते। तो ये शिक्षा के में है श्री राम यूनिवर्सिटी और इसकी जो स्थापना है वो अयोध्या में की जाएगी और इसकी जो घोषणा की है वो दिनेश शर्मा, ठीक है, दिनेश शर्मा के द्वारा की गई है घोषणा। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा, दिनेश शर्मा। क्वेश्चन नंबर टेन है, उत्तर प्रदेश में किस शहर से इलेक्ट्रिक बसों का परीक्षण शुरू किया गया है? तो इलेक्ट्रिक बसें चलाने के लिए पहले परीक्षण किया गया है कि ये कहाँ तक सफल होती हैं और उसके बाद में इसे प्रदेश के मुख्य शहरों में इसको लॉन्च किया जाएगा। तो इलेक्ट्रिक जो बसें हैं इनका जो परीक्षण किया गया है सबसे पहले वो लखनऊ में किया गया है। लखनऊ में उत्तर प्रदेश की राजधानी है लखनऊ और यहाँ पर इन बसों का पहले परीक्षण शुरू किया गया है।
क्वेश्चन नंबर इलेवन है, किस राज्य ने ई पंचायत पुरस्कार 2021 जीता है? तो ऑफिशियली बात उत्तर प्रदेश की हो रही है तो यहाँ पर भी ई पंचायत पुरस्कार दो दो हज़ार इक्कीस है, इसको जो जीतने वाला राज्य है वो उत्तर प्रदेश होगा। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा, उत्तर प्रदेश के द्वारा इस पुरस्कार को जीता गया है। देश की पहली ब्लास्ट लेस ट्रैक फैक्ट्री किस शहर में खोली गई है? देखिए ब्लास्ट लेस जो ट्रैक है, यानी कि जो ट्रैक है, जो रेलवे लाइन के जो ट्रैक हैं, उनको ऐसी ऐसा ट्रैक बनाने के लिए एक फैक्ट्री स्थापित की गई है जहां पर ज़्यादा गति वाली ट्रेनों का संचालन किया जा सके, क्योंकि अभी जो नॉर्मल ट्रैक हैं वो ज़्यादा गति की जो ट्रेन है उनको चलाने में सक्षम नहीं है। तो इसके लिए एक फैक्ट्री खोली गई है और यह जो फैक्ट्री खोली गई है ये उत्तर प्रदेश के मेरठ में खोली गई है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा, मेरठ में इस फैक्ट्री को खोला गया है। उत्तर प्रदेश के किस जिले में 5,850 करोड़ रुपए के निवेश से मेगा लेदर पार्क स्थापित किया जाएगा? तो मेगा लेदर पार्क स्थापित किया जाएगा तो ये कहाँ से किया जाएगा? ऑप्शन नंबर क्या होगा इसमें, ए बी सी या फिर डी। तो मेगा लेदर पार्क जो खोला जाएगा ये उत्तर प्रदेश के कानपुर में खोला जाएगा। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा, कानपुर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य के लिए बनाए गए ईस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर के न्यू भावपुर न्यू खुर्जा खंड का उद्घाटन किया? तो उत्तर प्रदेश, मध्य राजस्थान, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश या फिर पश्चिम बंगाल। तो ईस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर है जो न्यू भावपुर से न्यू खुर्जा खंड का, इसका जो उद्घाटन किया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा, जो इसका उद्घाटन किया था वर्चुअली किया गया था और ये किया गया था उत्तर प्रदेश के लिए। ठीक है, उत्तर प्रदेश के लिए, इनका ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। उत्तर जानते होंगे जो खुर्जा है उत्तर प्रदेश में है और उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर ज़िले में, ठीक है, बुलंदशहर ज़िले में है। और ये एक क्या है, एक पोट्री, ठीक है, पोट्री नगरी के रूप में इसको जाना जाता है, तो याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का आंसर ऑप्शन नंबर सी। पुस्तक बाय बाय कोरोना का लोकार्पण किसने किया? आनंदीबेन पटेल, स्मृति ईरानी, दिनेश शर्मा या फिर योगी आदित्यनाथ के द्वारा। तो बाय बाय जो कोरोना एक पुस्तक है, इसकी जो लोकार्पण किया गया वो उत्तर प्रदेश के राज्यपाल आनंदीबेन पटेल के द्वारा इसका किया गया। आनंदीबेन पटेल इसका सही आंसर होगा, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। किस राज्य के सादिकपुर सिनौली में स्थित पुरातात्विक स्थल और अवशेषों को राष्ट्रीय महत्व का घोषित किया गया? राजस्थान, बिहार, उत्तर प्रदेश या फिर गुजरात। देखिए सादिकपुर सिनौली में से जो पुरातात्विक स्थल और अवशेषों का जो राष्ट्रीय महत्व घोषित किया गया है ये उत्तर प्रदेश के उत्तर प्रदेश के कहाँ है ये? बागपत ज़िले में है, ठीक है। बागपत जिला भी याद रखेंगे, जिला भी पूछा जा सकता है। तो सही आंसर होगा उत्तर ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। तो उत्तर प्रदेश के कहाँ पर है ये? बागपत जिले में इसको इसकी राष्ट्रीय महत्व का इसको घोषित किया गया है। रसिन बांध और चिल्लीमल बांध का संबंध भारत के किस राज्य से है? तो रसिन बांध और चिल्लीमल बांध का जो संबंध है वो उत्तर प्रदेश से है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा, उत्तर प्रदेश। वनवासी समागम का आयोजन किस राज्य अथवा केंद्र शासित प्रदेश में किया गया? तो वनवासी जो कार्यक्रम है इसका जो आयोजन किया गया था ये उत्तर प्रदेश में किया गया था। क्योंकि हम उत्तर प्रदेश की बात कर रहे हैं तो सभी प्रश्न यहाँ से उत्तर प्रदेश होगा, ठीक है। और एक याद रखेंगे सरस मेला, आजीविका सरस मेला, आजीविका सरस मेला, ये भी याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। और ये कहाँ पर इसका आयोजन किया गया है? वो नोएडा में किया गया, ठीक है, नोएडा में। तो ये भी प्रश्न आप याद रखेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर एटीन के बाद नाइनटीन देखें। गीता प्रेस गोरखपुर ने पहली बार सचित्र यानी कि चित्रों के साथ में गीता का प्रकाशन किया और प्रथम जो संस्करण है इसमें कितनी पुस्तकें प्रकाशित की गई? तो गीता प्रेस गोरखपुर में है और इसमें पहली बार सचित्र गीता का प्रकाशन किया है और पहले संस्करण में उसने तीन हज़ार पुस्तकों की को प्रकाशित किया है, पब्लिश किया है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा तीन हज़ार। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने कहा अंबेडकर स्मारक एवं संस्कृति केंद्र की आधारशिला रखी? कुशीनगर, मेरठ, लखनऊ या फिर अंबेडकर नगर। तो अंबेडकर स्मारक और सांस्कृतिक केंद्र की स्थापना की जाएगी और इसकी जो चर्चा है वो उत्तर प्रदेश के बजट में भी की गई थी, ठीक है। और इसकी जो स्थापना है वो आधारशिला रखी गई है वो लखनऊ में रखी गई, तो इसमें लखनऊ में इसको स्थापित किया जाएगा। और इसकी स्थापना जो शिलान्यास आधारशिला है वो राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के द्वारा रखी गई। स्पोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने उत्तर प्रदेश के किस शहर को खेलो इंडिया सेंटर के लिए चुना है? तो स्पोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने उत्तर प्रदेश के किस शहर में, इनकी मेरठ में, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर होगा, खेलो इंडिया सेंटर के लिए चुना है। और यहाँ पर खेलो खेल यूनिवर्सिटी की भी स्थापना की जाएगी, ठीक है, खेल विश्वविद्यालय, ठीक है, उसकी भी स्थापना यहाँ पर की जाएगी मेरठ में, ठीक है, मेरठ में याद रखेंगे। खेल के सामान के लिए भी प्रसिद्ध है ये, तो ये भी याद रखेंगे, पूछा जाता है सही मैचिंग के लिए।
Question number twenty two, Tokyo Paralympic में हिस्सा लेने वाले देश के पहले आईएएस अधिकारी कौन बने? तो टोक्यो पैरा ओलंपिक में हिस्सा लिया तो एक आईएएस अधिकारी जिले के डीएम है और जिन्होंने यहाँ पर रजत पदक भी जीता, तो ये हैं गौतम बुद्ध नगर के, ठीक है, गौतम बुद्ध नगर के डीएम है और ये कौन है? ये हैं सुहास एलवाई, सुहास एलवाई सुहास यतिराज, ठीक है, option number B correct answer होगा। उज्ज्वला योजना टू की योजना कहाँ से हुई? देखिए उज्ज्वला योजना पहली योजना थी जिसमें सिलेंडर बांटे गए थे गरीबों के लिए, लेकिन उज्ज्वला टू योजना टू का भी शुरुआत की गई है, तो ये उत्तर प्रदेश में कहाँ से की गई है? तो उत्तर प्रदेश में की गई है ये, ठीक है, और उत्तर प्रदेश में कहाँ से की गई है? महोबा से की गई है, ठीक है, पूछा गया प्रश्न है ये भी, ठीक है, तो महोबा से इसकी शुरुआत की गई, तो याद रखेंगे महोबा, ऑप्शन नंबर डी यहाँ सही आंसर होगा उत्तर प्रदेश में। उभरते सितारे फंड को लखनऊ में लॉन्च किया गया। तो उभरते सितारे फंड जो एक फाइनेंशियल है और इसको जो लॉन्च किया गया निर्मला सीतारमण के द्वारा लॉन्च किया गया और कहाँ से किया गया? उत्तर प्रदेश से किया गया, ठीक है, उत्तर प्रदेश से निर्मला सीतारमण के द्वारा। निर्मला सीतारमण कौन है? ये भारत की फाइनेंस मिनिस्टर हैं, वित्त मंत्री हैं, वित्त मंत्रालय इनके पास है, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, UP सरकार आतंकवाद रोधी दस्ते एटीएस प्रशिक्षण केंद्र स्थापित करेगी। तो एटीएस प्रशिक्षण जो केंद्र है वो स्थापित करेगी उत्तर प्रदेश सरकार आतंकवाद रोधी दस्ते की। तो ये कहाँ पर करेगी? लखनऊ, मेरठ, सहारनपुर या फिर नोएडा। तो इसको जो स्थापित करने की जो योजना है वो सहारनपुर है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा, सहारनपुर। सहारनपुर में एटीएस प्रशिक्षण केंद्र की स्थापना उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा की जाएगी। तो 25 क्वेश्चन थे हमारे इस पार्ट वन में, ठीक है, और पार्ट टू भी जल्द आएगा और उसमें भी हम कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को लेकर के आएंगे। चलिए फिर अगले पार्ट टू के साथ में मिलते हैं, तब तक इन प्रश्नों को अच्छे से याद कीजिए और रिवाइज कर लीजिए।